अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज की जो मेरी वीडियो है that is related to research project 8613। 8613 का जो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में कोर्स कोड पढ़ाया जाता है, उसका मकसद ये होता है कि स्टूडेंट्स जो अभी तक अपनी रिसर्च पढ़ कर आए हैं, वो थियोरेटिकली जितनी भी उन्होंने नॉलेज गेन की है उसको अब इम्प्लीमेंट किया जाए या उसको एक किस तरह से कंडक्ट कर सकते हैं within a classroom, within a school. तो उसके लिए ये eight six one eight six one three course code जो है वो डिज़ाइन किया गया है। बेसिकली आप लोग जब भी जब हम रिसर्च मेथड्स इन Education जो 8604 का कोर्स कोड है उसमें जो आप चीज़ें पढ़ते हैं उसमें आपको थ्योरी पढ़ाई जाती है कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिसर्चेस से आप क्या हासिल करते हैं और किस तरह से different types of research conduct कैसे की जाती है। जो रिसर्च है ये बेसिकली सिस्टमैटिक इन्वेस्टिगेशन है किसी भी चीज़ की। फॉर एग्जांपल आप किसी मटेरियल को, सोर्सेज को स्टडी करना चाहते हैं, उससे रिलेटेड फैक्ट्स गैदर करना चाहते हैं ताकि आप किसी न किसी नए नतीजे तक पहुंच सकें, नए कंक्लूजन तक पहुंच सकें, उसके लिए रिसर्च कंडक्ट की जाती है। और यही चीज़ अगर हम एजुकेशनल रिसर्च में देखें तो एक ये वो रेफर करती है जिसमें हम वही सिस्टमैटिक कलेक्शन करते हैं, एनालाइज भी करते हैं डाटा को, लेकिन सिर्फ हमारी जो फील्ड है वो रिलेटेड टू Education होती है। रिसर्च में हम काफ़ी वैरायटीज़ देखते हैं जहाँ पे हमें बहुत सारे मेथड्स नज़र आते हैं जिसमें हम students learning, teaching methods, teaching training, classroom dynamics, curriculum developing developing, policy making, हर एक चीज़ जो कि Education से रिलेटेड है, चाहे वो आपका मेथड हो, चाहे वो आपकी मेथडोलॉजी हो, चाहे वो आपकी करिकुलम डिज़ाइनिंग हो, चाहे आपकी इंस्ट्रक्शनल डिज़ाइन हो, असेसमेंट हो, इवन आपकी डिफरेंट तरह की एक्टिविटीज़ हो जो कि विद इन एजुकेशनल Education में की जाती हैं, that that comes in the under under the umbrella of educational research. हम क्यों इसको वाई एजुकेशनल रिसर्च? ताकि हम प्रैक्टिस इम्प्रूव कर सकें टीचर्स की और नॉलेज को ऐड ऑन कर सकें। नॉलेज में जितने गैप्स रह चुके हैं जो हम समझते हैं कि अभी हमें नॉलेज हमारी उतनी लेवल की नहीं है, उसको उतनी लेवल तक लेकर आना ताकि जिसमें जो एक रिक्वायर्ड एजुकेशनिस्ट के लिए ज़रूरी है उसको फिल करना, नॉलेज को एक्सपेंड करना, जो आपके पास नॉलेज है वो आप दूसरों तक फैलाएं, दूसरों तक शेयर करें, फिर दूसरों की जो आइडियाज़ हैं वो आप लें। रिसर्च की के तरह की वजह से हम अपने नॉलेज को रेप्लिकेट भी करते हैं। डिफरेंट जो ऑलरेडी टेस्टेड थीरीज है, डिफरेंट जो ऑलरेडी फाइंडिंग्स आ चुकी हैं उनको रिपीट कर सकें, रेप्लिकेट कर सकें, हम आइडेंटिफाई कर सकें कि इनरोलमेंट, रिटेंशन, ड्रॉप आउट या क्वालिटी ऑफ Education के जो एलिमेंट्स हैं या जो सोर्सेज हैं या जो रीजंस हैं वो क्या होते हैं और वो क्यों होते हैं। फिर हम ये भी देखते हैं कि जो एजुकेशनल मेथडोलॉजी है या पेडागॉजी है नॉलेज से रिलेटेड उसके हिसाब से भी हम देख सकें कि हमारी जो Education में बड़े बच्चे हैं उनको कैसे पढ़ाया जाता है, छोटे स्टूडेंट्स हैं, छोटे बच्चे हैं उनको कैसे पढ़ाया जाता है, पेडागॉजी क्या है, एंड्रोगॉजी क्या है। फिर डिफरेंट आपकी फील्ड्स आ जाते हैं, डिफरेंट आपकी बच्चों की साइकोलॉजी को समझना, बच्चों की साइको साइकोलॉजी को समझते हुए टीचिंग मेथडोलॉजी वैसे अडॉप्ट करना और फिर उनको उस तरह से असेस किया जाए। फिर इसलिए भी एजुकेशनल रिसर्च बहुत इंपॉर्टेंट इम्पोर्टेंस रखती है ताकि हम जो डेली लाइफ में, जो क्लासरूम में, जो इंस्टीट्यूशन में एडमिनिस्ट्रेटर्स को, टीचर्स को, हेडमिस्ट्रेस को या बाकी स्टाफ जितना भी है उनको जो प्रॉब्लम्स आते हैं उनको हम सॉल्व कर सकें या सोल्यूशन के लिए हम आ, कुछ आ, हम ऐसे स्ट्रैटेजीज बनाएं ताकि उनको हम सॉल्व कर सकें। अगर हम रिसर्च की क्लासिफिकेशन देखें तो रिसर्च की जो क्लासिफिकेशन है that is research by purpose and research by method. एक तो रिसर्च बाय पर्पस है कि आप बेसिक रिसर्च करना चाहते हैं, आप अप्लाइड रिसर्च करना चाहते हैं, आप इवैल्यूएशन या रिसर्च डेवलपमेंट में कोई रिसर्च और डेवलपमेंट करना चाहते हैं या Action Research करना चाहते हैं। बेसिक रिसर्च जो है इंक्लूड होती है वो बेसिकली कंडक्ट की जाती है और क्योंकि हमारा ये जो कोर्स है वो रिलेटेड है eight six one three, it is all related to action research. Basic research conduct की जाती है ताकि हम आ, कोई पर्पस देख सकें, कोई थीरी दे सकें और उससे थीरी डेवलप कर सकें अपनी जितनी भी नॉलेज हमने जो भी क्वेश्चनर्स बनाए हैं, जो भी हमने knowledge for the knowledge sake जैसे कहे कि ऑलरेडी जो लोगों की नॉलेज में इजाफा किया जाए, इल्म के इल्म में इजाफा किया जाए। फिर आ जाती है अप्लाइड रिसर्च। ये इस इसको कंडक्ट करने का पर्पस ये होता है कि आप थीरीज को टेस्ट करें, आप इवेलुएशन की की तरफ जाएं, देखें कि जो ऑलरेडी थीरीज बनी हुई हैं, जो ऑलरेडी मॉडल्स बने हुए हैं, उनको अगर हम यहाँ अप्लाई करें तो वो किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। एक ए सिनेरियो में उन्होंने बनाया तो अगर उसको बी सिनेरियो में हम करके देखें, टेस्ट करें, हाइपोथेसिस टेस्टिंग करें, हम उनको एक्सपेरिमेंट करें तो हम किस तरह से कर सकते हैं और उसके क्या प्रॉब्लम्स आते हैं और क्या उसको किस तरह से हम सॉल्व कर सकते हैं। इवेलुएशन रिसर्च है जिसमें हम डिफरेंट तरह की जो डिसीजन मेकर्स होते हैं उनके लिए फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाती हैं ताकि वो ऑल्टरनेटिव देख सकें। फॉर एग्जांपल ऑनलाइन क्लासेस की वजह से स्टूडेंट्स में उतना ज़्यादा जो अटेंशन स्पेन ना होने की वजह से या टीचर्स की टीचिंग मेथडोलॉजी उतनी अच्छी ना होने की वजह से उनको इतना ख़ास मज़ा नहीं आया, तो उसके लिए भी आप इवेलुएटिव रिसर्च कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं वो वो कौन कौन से हर्डल्स थे जिसकी वजह से बच्चों को बच्चे इफेक्टिवली ऑनलाइन क्लासेस नहीं ले सके या टीचर्स उतनी इफेक्टिव नहीं अपनी इंस्ट्रक्शंस को डिज़ाइन कर सकी कि स्टूडेंट्स के मेयार के मुताबिक हो। रिसर्च और डेवलपमेंट अगर हम देखें तो ये कंडक्ट की जाती है ताकि हम इसमें जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, एजुकेशनल सेटिंग्स हैं, उनको फाइंड अप कर सकें, हम उनको फाइंड आउट कर सकें, हम उनको डेवलप कर सके इफेक्टिवली कि Education के जो प्रोडक्ट्स हैं, फॉर एग्जांपल आपके कोर्स कोड कौन से होने चाहिए, आपकी स्कीम ऑफ स्टडी क्या होनी चाहिए कि कौन से क्लास को कौन कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाएंगे, आपकी जो टीचर्स को इवेलुएट करने के लिए कौन कौन से जो इवेलुएटर्स हैं और कौन कौन से मॉडल्स हैं, कौन से पैरामीटर्स हैं जिन पे उनको इवेलुएट किया जाएगा। इन सारी चीज़ों को जो अगर हम कंडक्ट करते हैं that is that comes in the research and development. Then जो हमारा मेन पर्पस है वो है Action Research. इसमें हम आ, कोई भी थीरी को ना तो टेस्ट कर रहे हैं, ना हम नई कोई नॉलेज लेकर आ रहे हैं। इसमें सिर्फ ये होता है कि हम अपने स्टूडेंट्स को ये बताया जाता है कि आप जब आ, कोई भी Education Education से रिलेटेड कोई रिसर्च करेंगे, वो विद इन अ क्लासरूम कोई प्रॉब्लम होगा, जो लोकल प्रॉब्लम जो लोकल लेवल पे, उसको आप सॉल्व करने की सलाहियत रखें। आप उसमें देखें कि किस तरह से आपके पास ऑल्टरनेटिव्स हैं, उन ऑल्टरनेटिव डिसीजंस में से और ऑप्शंस में से कोई एक ऑप्शन लेके और आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो Action Research बेसिकली अगर स्टीफन कोवे की देखें तो वो कहते हैं कि ये वो प्रोसेस है जिसमें टीचर्स आइडेंटिफाई करती है कि प्रॉब्लम कहाँ पर फेस कर रहे हैं स्टूडेंट्स, उनके स्टूडेंट्स को क्लासरूम में टीचिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम है, लर्निंग से रिलेटेड प्रॉब्लम है, उनको अपने पीयर्स से रिलेटेड प्रॉब्लम है कि क्लास फेलोज उनको तंग करते हैं, इस तरह के बहुत सारे इश्यूज आते हैं। तो टीचर आप उसको सिस्टमेटिक वे, वे में बेहतर तरीके से किस तरह से उनको बेहतर लर्नर बनाया जा सके और उसको सॉल्व, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए Action Research कंडक्ट की जाती है। यही चीज़ कॉलहॉर्न डिफाइन करते हैं कि सिस्टमैटिक प्रोसेस है जिसमें हम ये आइडेंटिफाई करते हैं कि स्कूल में क्या हो रहा है और उसको किस तरह से बेहतर प्लेस बनाया जा सकता है। पर्पस क्या है Action Research का? ताकि टीचर्स की जो प्रैक्टिस है उसको इम्प्रूव किया जा सके, लर्नर्स के बेहतरी के लिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए, फिर इसको टीचर्स को किस तरह से टीचर्स अपनी टीचिंग को, टीचिंग टेक्निक्स को कैसे इम्प्रूव कर सकती हैं, इवेलुएट कर सकती हैं और आ, किस तरह से टीचर्स जो है वो नई नॉलेज, स्किल्स और क्वालिटीज़ इम्प्रूव कर सकती हैं, प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए ऐसी कौन कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो जिनको फुलफिल कर सकती हैं। फिर Action Research का ये भी पर्पस है कि आप स्कूल में एक ऐसा एनवायरनमेंट बनाएं जो कि सबके लिए कंफर्टेबल हो और टीचर्स के लिए भी, स्टूडेंट्स के लिए भी, और सारे जो स्कूल में इन्वॉल्व लोग हैं वो एक एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया जाए।
अगर हम पर्सनल एप्लीकेशन एनालिसिस पे देखें तो ये पर्सनल एनालिसिस भी है, सेल्फ इवैल्यूएशन है। किसी भी आ, किसी कोई भी चाहता है कि मैं अपनी पर्सनल इवैल्यूएशन करूं कि मेरी लेवल क्या है और मैं कहाँ पे होना चाहिए मुझे, और मैं जितना इफेक्टिव कर सकता था क्या मैं उससे अच्छा प्रैक्टिकली वो कर रहा हूँ या नहीं कर रहा, और अगर कोई नहीं कर रहा तो वो क्या गैप्स हैं और जिनको मैं फर्दर सॉल्व कर सकता हूँ। कैरेक्टरिस्टिक्स अगर हम Action Research की देखें तो इसमें सिर्फ ये नहीं है कि आप बिल्डिंग कोई थीरीज बिल्ड करें या कोई आप बनाएं कि जी मैंने ये मेरी ये फाइंडिंग आई है इसके मुताबिक मैं चाहता हूँ ये मॉडल बनाया जाए, बल्कि इसमें एक इमीडिएट सोल्यूशन चाहिए होता है एक स्पेसिफिक प्रॉब्लम का स्पेसिफिक टाइम पीरियड पे। और इसमें ये टीचर्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है क्योंकि टीचिंग मेथड जो है वो मेथडोलॉजी इम्प्रूव इम्प्रूव होती है और जितनी भी टीचर्स की डेफिशिएंसीज हैं उनको इम्प्रूव किया जाता है, उनको सॉर्ट आउट किया जाता है। इसमें टीचर्स जो है एक सिस्टमेटिक वे में प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करते हैं, Action Research की की वजह से उन पे इमीडिएट एक्शन लिया जाता है और उसको सॉल्व किया जाता है। इसमें टीचर्स जो है वो इसकी एक कैरेक्टरिस्टिक्स ये है कि क्लासरूम एनवायरनमेंट को इतना कंड्यूसिव बनाए ताकि बच्चे इफेक्टिवली लर्न कर सकें, बेहतर अच्छे अंदाज में वो सीख भी सकें और आगे उनकी इम्प्रूवमेंट आ सके। और वर्क कंडीशंस जितनी भी हैं इसमें जब हम बेहतर बनना चाहते हैं तो डेफिनेटली हमें किसी के साथ अप्रोच करनी पड़ेगी कि जो अच्छा हम हमें लगता है कि जो हमसे ज़्यादा इफेक्टिव पढ़ा रहे हैं पढ़ा रही हैं, तो हम उनके साथ कोऑर्डिनेट करेंगे, कोऑपरेट करेंगे, हम ऐसा कोऑपरेटिव एटीट्यूड रखें ताकि इसका Action Research का कैरेक्टरिस्टिक ये होता है कि आप जब एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करते हैं तो आपकी कोऑपरेशन बढ़ जाती है। और इसको पर्पस मेन यही है Action Research का कि स्कूल में टीचर्स की कोऑपरेशन जो है, कोऑपरेटिव एटीट्यूड हो teachers towards students, to teachers toward the colleagues. तो और हम इसको क्या Action Research कह सकते हैं और क्या Action Research नहीं है। What is not an Action Research. हम क्या करते हैं कि हर जो लाइब्रेरी के प्रोजेक्ट है उनको थियोरेटिकली लर्न करना और टॉपिक के इंटरेस्ट के मुताबिक से हम बहुत सारी रिसर्च कंडक्ट कर लेते हैं, लिटरेचर रिव्यू गैदर कर लेते हैं। इस Action Research में इतना ज़्यादा लिटरेचर की ज़रूरत नहीं होती और ज़रूर ज़रूरत होती है आप हेल्प लेते हैं research based research intense research के हिसाब से आप काम कर रहे होते हैं कि दूसरे लोगों ने किस तरह से काम किया, वो हेल्प लेना एक समथिंग एल्स। लेकिन अगर डॉक्यूमेंट एनालिसिस कहें या लाइब्रेरी की जितनी भी थ्योरीज है उनको पढ़ना और उनको बताना कि ये प्रॉब्लम ऐसी थी, इसको ये सॉल्व किया गया, ये Action Research नहीं है। फिर Not an attempt to find out what is wrong, ये भी गलत है कि सिर्फ ये नहीं है कि हम सिर्फ रॉन्ग को फाइंड आउट कर रहे हैं, बल्कि हम ये भी देख सकते हैं कि अगर पर्टिकुलर कोई भी काम हो रहा है, कोई सिचुएशन है, लेकिन उसको और बेहतर कैसे बनाया जा सकता है। रिसर्च सिर्फ ये नहीं है कि आप लोगों को ढूंढें जो अवेलेबल इंफॉर्मेशन है उन्हीं से ही वो इंफॉर्मेशन है ऑलरेडी जिन्होंने जिस तरीके से टेक्निक से और स्किल से स्ट्रेटजी से अपने काम को इम्प्रूव किया है वही आप एज इट इज़ अडॉप्ट करें, बल्कि आप देखें वाकई वो उनके सिनेरियो में फिट थी या नहीं थी, क्या ये सेम चीज़ मेरे मेरे रिसर्च में मेरे प्रॉब्लम में फिट ऑन होती है या नहीं होती। Not about learning why do certain things, मतलब कि ये नहीं है कि हम क्यों कोई एक पर्टिकुलर पर्टिकुलर चीज़ को सिर्फ लर्न करने के लिए, बल्कि हम उसको बेहतर बनाए हम बनाएं स्टूडेंट्स के लिए जो लर्निंग है उसको इफेक्टिव बना बना सके। इसमें हम ये करते हैं कि जो टॉपिक है उसको सिलेक्ट किया जाता है, उसमें क्वेश्चंस बनाए जाते हैं, जैसे ये जो 8613 स्पेसिफिकली इसमें एक व्हाट्सएप ग्रुप बना के उसमें केयरफुली मैसेजेस को रीड आउट करना, स्टूडेंट्स को रिस्पॉन्ड करना, और फिर हर सेमेस्टर में एक डेडलाइन, एक थीम दिया जाता है और सब थीम दिया जाता है। इस सेमेस्टर में जो स्टूडेंट्स को थीम दिया गया है वो developing scientific attitude among children, और उसमें सब थीम्स दिए गए हैं। स्टूडेंट्स को सिर्फ इन्हीं थीम्स पे ही रहते हुए ही काम करना। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आपको बहुत केयरफुली समझनी होगी, अंडरस्टैंड करनी होगी, याद करनी होगी कि इस प्रोजेक्ट में आप सिर्फ और सिर्फ हैंड रिटन ही जो अपना प्रोजेक्ट है वो लिखेंगे। सबसे पहले आप एलएमएस पे जाएं, जो आपका 8613 पोर्टल है वहाँ पे जाएं और वहाँ पे एलएमएस पोर्टल से अपने मैनुअल को डाउनलोड करें। डाउनलोड करने के बाद अपनी अपना मैनुअल सारा फिल करें, रिसर्च जितनी भी आपने कंडक्ट की है उसको हैंड रिटन करें। हैंड रिटन फिल करने के बाद आप उसकी पिक्चर्स बनाएं या उसको स्कैन करें और 5 MB की फ़ाइल बना के आप दोबारा से आ, मैं जाके LMS पे उसको अपलोड कर दें। उसमें आपको एक स्पेसिफिक बताया गया है जिस तरह से वर्कशॉप्स में कि आपने अपना रोल नंबर लिखना है, नाम लिखना है, सुपरवाइज़र का नाम लिखना है। लेट सपोज अगर आपने मेरे साथ सुपर वर्कशॉप ली है तो आप आ, उसका जो नाम है वो मेरा नाम लिख सकते हैं या किसी और ने दिया है तो उसको लिख सकते हैं। उससे पहले टेंथ फरवरी से पहले पहले अगर इस सेमेस्टर में है तो उसमें आप एक स्पेसिफिक टाइम दिया जाता है, आपको कोई भी डेट दी जा सकती है फॉर एग्जांपल फ्यूचर में, या प्रीवियसली जितनी भी डेट्स दी गई हैं उस डेट से पहले पहले आप टॉपिक अपना अप्रूव करवा के एक्सेप्ट करके और इंग्लिश में आ, सारा आपका टॉपिक जो है सारा कुछ आपका इंग्लिश में ही काम होगा, उसको आप दोबारा से अपलोड करेंगे और इस तरह से फिर आपकी जो प्रोजेक्ट है वो अपलोड हो जाएगा और फिर सारी जितनी भी डेडलाइंस दी गई हैं उनको मीट करते जाएंगे। तो इंशाल्लाह आपका जो प्रोजेक्ट है that will That will be effective और अच्छे तरीके से आपकी uh, ये रिसर्च कंडक्ट हो जाएगी।